Quadratic equation का ये क्वेश्चन ये आया था JEE advance 2020 paper one में था। और देखिए ये बोल रहा है suppose A B be the distinct real roots of quadratic polynomial. तो पॉलिनोमियल फॉर्म में लिखा हुआ है इसलिए इक्वल टू जीरो नहीं लगाया हुआ है इसने, quadratic equation नहीं लिखी है, तो इसीलिए कह रहा है कि x square plus twenty x minus twenty twenty is a quadratic polynomial और इसके रूट्स को रियल डिस्टिंक्ट रूट्स बोला है इसने। And let C D be the distinct complex roots of the quadratic polynomial. Second जो पॉलिनोमियल है इसके रूट्स सी एंड डी हैं, सी और डी हैं लेकिन कॉम्प्लेक्स रूट्स हैं। उसका रीजन ये है कि यहाँ पे इसमें अगर डिस्क्रिमिनेंट निकालेंगे, इसको b square minus four a c करेंगे तो वो नेगेटिव आ रहा है, तो वो लैंग्वेज यहाँ लिखी है, देखेंगे उसका यूज होगा नहीं होगा, देखते हैं क्या होता है। Then value of then value of A C into A minus C plus A D into A minus D B C into B minus C plus B D into B minus D. लिखने का तरीका बड़ा अच्छा है, सारी वैल्यूज ये आपको कैलकुलेट करनी है। तो मेनली अब quadratic equation में हमें पता ही है कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल ये वाला है, इसके सम ऑफ रूट्स लिख लूँगा मैं ए प्लस बी, तो a plus b minus twenty हो गया, ठीक है ना। और इसके बाद में product of roots A B, A B product of root सीधा आ जाएगा माइनस ट्वेंटी ट्वेंटी। इसके बाद में लिख लेते हैं c plus d, c plus d second quadratic ये रही, ठीक है, सेकेंड क्वाड्रेटिक ये है, तो c plus D लिखेंगे तो यहाँ प्लस ट्वेंटी आएगा और सी डी जो लिखेंगे तो वो आ जाएगा ट्वेंटी ट्वेंटी आ जाएगा सीधा सीधा, ठीक है। ये सारी चीज़ें हो गई, ये इंफॉर्मेशन हमारे पास में है। मेन चीज़ यही है कि यहाँ पे ये मतलब निकलेगा कि जो वैल्यू इवेल्युएट करनी है, चलिए आ जाइए फटाफट इस पे आ जाते हैं हम, इसको देखते हैं कि क्या इसको इवेल्युएट करना है, ठीक है ना। तो इसको ओपन कर लेंगे पहले, क्योंकि ऐसी कंडीशन में लग नहीं रहा कि कहीं पे वैल्यू मैं यूटिलाइज करूं, ये वाली हमें इस फॉर्मेट में लिखनी है, ए प्लस बी बने, सी प्लस डी बने, ए डी बने, सी डी बने, तो ए डी सी डी हालांकि यहाँ यूज़ कर सकते थे लेकिन अभी नहीं कर रहे हैं हम इसको, ठीक है ना। हम पहले इसको ओपन करेंगे, ए स्क्वायर सी लिखा जाएगा, a square c minus a c square, a c square plus a square d, this is a square d minus a d square, a d square, ठीक है, plus b square c, b square c minus b c square minus b c square plus b square d, b square d minus b d square, b d square, ये लिख लिया आपने। अब आप एक काम करो कि मैं अगर देख रहा हूँ कि पॉजिटिव पॉजिटिव अगर नंबर्स हैं, ये ए स्क्वायर सी और फिर ए स्क्वायर डी, ठीक है, तो ये दोनों साथ में रखता हूँ मैं, मैं पॉजिटिव नंबर सारे उठा ले रहा हूँ पहले, तो ए स्क्वायर ले लिया, a square c plus a square d, A square D plus B square C, B square C plus B square D, B square D उठा लिया, ठीक है। माइनस का ए सी स्क्वायर लिख लेते हैं, माइनस ए सी स्क्वायर लिख लेते हैं, माइनस ए डी स्क्वायर लिख लेते हैं, माइनस बी सी स्क्वायर लिख लेते हैं, माइनस बी डी स्क्वायर लिख लेते हैं। ये चारों आठों हो गए टोटल, ठीक है। और यहाँ पे मैं देख रहा हूँ ए स्क्वायर अगर कॉमन ले लें तो सी प्लस डी आ गया, और यहाँ पे बी स्क्वायर कॉमन ले लें तो सी प्लस डी आ गया। अगली बार फिर सी प्लस डी कॉमन ले लूँगा, ठीक है, तो आ जाएगा। अच्छा यहाँ पे मैं क्या करूँ, A C square, C square C square वाले में देखो सी स्क्वायर कॉमन लेंगे तो ए प्लस बी देगा, माइनस का तो है ही है। ये पहला और तीसरा हो गया, ये वाला हो गया। इन दोनों में से इन दोनों में से अगर हम माइनस का डी स्क्वायर कॉमन लेंगे, माइनस का डी स्क्वायर, तो हमें ए प्लस बी दे रहा है ए बी, जम गया हिसाब किताब, ठीक है। इसका मतलब इसको हम लिख सकते हैं सी प्लस डी कॉमन ले लेंगे तो मिलेगा मेरे को A square plus B square, और माइ इसमें ए प्लस बी ले लेंगे कॉमन में, A plus B total minus है, माइनस तो ये कॉमन कर दो, और फिर आप ले लो A plus B common, A plus B common, तो ये जो माइनस इन दोनों का भी है तो C square plus D square हो जाएगा, ठीक है। चारों टर्म नेगेटिव ओपन होती हैं, ठीक है। अच्छा अब आ जाते हैं खाली वैल्यू प्लेसमेंट पे, वैल्यू रख दें सब काम हो जाएगा फटाफट, अब कोई दिक्कत नहीं है। जब इस तरह से वैल्यू लिख ली जाती है, यहाँ तक पहुँच ही गए हैं तो अब तो आसान काम है, ठीक है ना। यहाँ थोड़ा सा और अभी मैं, मैं हल्का सा मैनिपुलेशन होगा, वो कभी कर दिया जाएगा। सी प्लस डी मैं लिखना चालू करता हूँ, सी प्लस डी ट्वेंटी लिख दिया मैंने, और A square plus B square को, इसको ए प्लस बी का whole square minus two A B लिख देता हूँ, minus A plus B, minus A plus B minus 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 plus हो जाएगा, ट्वेंटी हो गया, और C square plus D square है, सी प्लस डी का square minus two C D लिख दिया। अब तो वैल्यू रख सकते हैं ना, है ना। तो ये हो गया ट्वेंटी, ए प्लस बी का स्क्वायर, ये हो गया चार सौ minus two times of A B, minus two times of A plus हो जाएगा, है ना, इंटू ट्वेंटी ट्वेंटी कर देंगे मल्टीप्लाई, चलो कोई दिक्कत नहीं है। Twenty into C plus D का स्क्वायर, ये हो गया चार सौ, चार सौ minus two times of C D, C D means two zero two zero, ठीक है। ये सब क्लियर होता जा रहा है। ट्वेंटी ट्वेंटी भी कॉमन ले लें तो उसके बाद में क्या, चलो कर देते हैं सॉल्व, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। चार सौ, हाँ हो तो जाएगा वैसे। ओवरऑल इन दोनों ब्रैकेट में से ट्वेंटी कॉमन ले लूँ मैं तो ट्वेंटी यहाँ से कॉमन ले लूँ तो ये ट्वेंटी कॉमन में चला गया, फोर हंड्रेड इसमें बचा, plus two times of two zero two zero बचा, प्लस का फोर हंड्रेड ये बचा, minus two times of two zero two zero बचा, तो ये वाला इससे कट गया है ना, ये हो गए बीस इंटू आठ सौ है ना, यानी कि आठ दूनी सोलह हज़ार आंसर आ गया। ठीक है, थोड़ा सॉल्व भी कम करना पड़ा और यहाँ पे ये आपका डी ऑप्शन राइट है। इस तरह से क्वाड्रेटिक का सिंपल क्वेश्चन था, लेकिन देखिए jee advanced में कई बार अच्छे क्वेश्चन, ये इस तरह के सिंपल क्वेश्चंस भी आते हैं। अगर कोई भी बच्चा क्लास इलेवेंथ में पढ़ रहा है, टेंथ में पढ़ रहा है, तो इस jee advanced के क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर सकता है।